Hello friends, welcome to my YouTube channel Akanksha classes में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे ब्रुस्टर का नियम क्या होता है और उससे किस प्रकार आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप लोगों को केवल ब्रुस्टर का नियम पूछेगा या तो फिर आपको ये क्वेश्चन एक और ऐड कर देता है, अगर लॉन्ग क्वेश्चन में पूछता है तो और ऐड कर देता है कि दिखाइए जब प्रकाश का ध्रुवण कोण पर आपतित होता है तो परावर्तित तथा अपवर्तित किरणें परस्पर लंबवत होती हैं। अब ये जो क्वेश्चन है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये क्वेश्चन तो पूरा ऐसे ही पूछा जाएगा कि आपका ब्रुस्टर का नियम क्या होता है, लेकिन आपका जो ये क्वेश्चन है दिखाइए यहाँ से जो प्रूफ करना है, ये क्वेश्चन बहुत टाइप से बना देता है, लेकिन आप लोग को सिर्फ क्या याद रखना है, लंबवत वर्ड याद रखना है। क्या याद रखना है आप लोग को? सिर्फ और सिर्फ लंबवत वर्ड याद रखना है। अगर आप लोग को लंबवत वर्ड आता है तो आपको यही लगाना है जो मैं आपको डेरिवेशन बताने जा रही हूँ, और कुछ भी नहीं करना उसमें, बस उसमें यहाँ पर लैंग्वेज आपकी चेंज कर देगा और सारा प्रोसेस रहेगा वही। तो हम स्टार्ट करते हैं कि ब्रुस्टर का नियम क्या होता है। तो आप लोगों को ब्रुस्टर का नियम याद नहीं करना है, केवल एक फॉर्मूला बता रहे हैं जिससे आपको याद रखना है। एन बराबर फॉर्मूला होता है टेन I P. अब यहाँ पर एन क्या है, टेन तो स्पर्श ज्या होती है, I P क्या है, ये सब आपको बताएंगे। एन बराबर क्या होता है, अपवर्तनांक होता है, एन बराबर होता है अपवर्तनांक, और I P जो होता है आपका होता है ध्रुवण कोण। I P क्या होता है, ध्रुवण कोण, और टेन को हम लोग बोलते हैं स्पर्श ज्या। तो आप लोग को लिखना है कि किसी, अब जब आप ब्रुस्टर का नियम लिखेंगे तो आपका जो ध्रुवण वाला ध्रुवित प्रकाश होता है, अध्रुवित प्रकाश होता है, इसमें दो टाइप के प्रकाश होते हैं, एक ध्रुवित प्रकाश होता है, एक अध्रुवित प्रकाश होना है। तो आपको लिखना है अध्रुवित प्रकाश, तो लिखना है किसी अध्रुवित प्रकाश से, किसी अध्रुवित प्रकाश का अपवर्तनांक यन, अपवर्तनांक क्या होगा, यन, उसके ध्रुवण कोण के, उसके ध्रुवण कोण आईपी की स्पर्श ज्या के बराबर होता है, की स्पर्श ज्या के बराबर होता है। आप लोगों को याद कुछ नहीं रखना है, सिर्फ एन बराबर टेन I P याद रखना है। अब इसी से बना के हम फॉर्मूला यहाँ पे लिख रहे हैं। तो किसी अध्रुवित प्रकाश का, या फिर आप ध्रुवित प्रकाश का कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर, किसी प्रकाश का, क्योंकि ये जो चैप्टर है वो लाइट से रिलेटेड है, प्रकाश वाले चैप्टर से रिलेटेड है, इसलिए आपको क्या लिखना है, प्रकाश का। अब आप, आपको पता है अपवर्तनांक एन है और ध्रुवण कोण क्या है, आईपी, और टेन क्या होता है, स्पर्श ज्या। तो वहीं पर हमने लिखा है कि इसका अपवर्तनांक जो होता है किसके बराबर होता है, जो ध्रुवण कोण आईपी है इसकी स्पर्श ज्या के बराबर होता है। यही आपका ब्रुस्टर का नियम है, यही ब्रुस्टर का नियम है। बस आपको इतना लिखना है, आपका ब्रुस्टर का नियम पूरा तैयार हो गया।
अब उसके बाद जो आपका नीचे वाला है, तो हमने जैसा कि बताया आप लोगों को सिर्फ क्या याद रखना है, यहाँ पर लंबवत वर्ड याद रखना है और कुछ नहीं याद रखना है। अगर ये अगर पूछा जाएगा, छोटे क्वेश्चन में पूछा जाएगा तो आपको केवल ब्रूस्टर का नियम पूछा जाएगा। अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो आपका ये भी सिद्ध करने के लिए आएगा। अब जरूरी है अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आएगा तो ये सिद्ध करने के लिए जरूर आएगा। तो बताते हैं कि इसका निगमन कैसे करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं कि ये जो हमारा नीचे वाला दिया हुआ है कैसे सिद्ध करेंगे। तो हमारा जो ब्रूस्टर का नियम था क्या था, एन बराबर टेन I P. और आप लोगों ने एक चीज और पढ़ी होगी, स्नेल का नियम क्या होता है। स्नेल का नियम जो होता है वो होता है एन बराबर sine I upon sine R, यही तो होता है। लेकिन आप लोगों को यहाँ पर एक फिगर की और जरूरत पड़ेगी। यहाँ से एक अध्रुवित प्रकाश हम लोग आपतित करते हैं और ये यहाँ पर ऐसे पड़ता है, उसके बाद ये ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हम क्या लिखते, क्या लेते हैं, अध्रुवित प्रकाश। अध्रुवित प्रकाश उसे बोलते हैं जो चारों तरफ फैला रहता है। उसके बाद ये किस प्रकाश में परिवर्तित हो जाता है, ध्रुवित प्रकाश। ध्रुवित प्रकाश का मतलब होता है जिसकी रेखाएं, जिसकी दिशा एक तरफ हो। तो ये हमारा ध्रुवित प्रकाश ही होता है, मैं कह रहा अध्रुवित प्रकाश। और यहाँ पे भी ऐसे पॉइंट पॉइंट करके ये आप लोग को फिगर जो बनाना है पेंसिल या पटरी की सहायता से बनाना है, पेन से भी आप लोग बना सकते हैं फिगर। और ये हमारा हो गया समतल ध्रुवित प्रकाश। तो ये फिगर सिर्फ ऐसे ही होता है, लेकिन आप लोग को सिद्ध जो करना है मेन यहाँ पे है कि यहाँ पर आपका जो आईपी है वो क्या है, आपका आपतित प्रकाश है, जिस जैसे कि यहाँ पर लिखा है आपतित कोण है, और जो ये आर है ये आपका क्या है, परिवर्तित कोण है, अपवर्तित कोण। तो एन बराबर टेन I P है, एन बराबर साइन आई। तो यहाँ पर हम एन बराबर हमारा साइन आई क्या है यहाँ पर आप आपतित कोण है, लेकिन हम यहाँ पर क्या करेंगे, आई हमारा यहाँ पर क्या है आपतित कोण आईपी, तो आई हम कितना लिखना है, आईपी अपॉन साइन are. अब उसके बाद ये एन बराबर साइन I P ये फर्स्ट हो गया हमारा, और ये हमारा क्या है एन बराबर, इसको टेन बराबर होता है, टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta. तो उसी से हम यहाँ पर तोड़ेंगे, यहाँ पर थीटा की जगह हम क्या है I P, तो sine I P upon cos I P. अब जब हम इन दोनों को बराबर करते हैं तो एन एन आपस में बराबर हो जाएंगे, तो हमारा क्या आ जाएगा sine I P upon sine R is equal to sine I P upon cos I P. अब साइन से साइन कट जाएगा, बचेगा क्या साइन are बराबर कॉस I P. अब हम यहाँ पर किसी एक को चेंज कर देते हैं, या फिर इसको चेंज करते हैं या तो इसको। तो साइन को चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, साइन कॉस को चेंज करते हैं, साइन 90 माइनस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा, तो 90 माइनस थीटा यहाँ पर क्या है I P, और ये क्या है साइन are. अब देखिए यहाँ पर साइन से साइन कट जाएगा, बचेगा क्या हमारा हमारा बचता है यहाँ पर आर बराबर 90 plus I sorry 90 minus I P. अब ये माइनस का इधर प्लस का आ जाएगा, I P plus are बराबर 90 डिग्री। लंबवत का मतलब होता है 90 डिग्री। हमेशा समकोण बोलेगा आपको, लंबवत की जगह में आपको क्या बोल सकता है, समकोण भी बोल सकता है। समकोण बोलेगा या लंबवत बोलेगा, उसका मतलब क्या है, 90 डिग्री। 90 डिग्री अगर आपका सिद्ध हो गया तो यही आपका इसका निगमन हो गया। दोस्तों अगर आप लोग को कुछ भी इसमें वीडियो में नहीं समझ में आया तो प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाएं। अगर, अगर अब आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.